नमस्कार दोस्तों तो सागत है आपका मेरे यूटूब चैनल सुशी जी आप पे तो दोस्तों आज मैं गया था बैजरो और वहां से मैं गया आंगनबाडी बच्चों का समान लेने तो मैं आज की ब्लॉग में आपको दिखाऊंगा मटे लगाओं और जो आंगनबाडी है त अब हम पहुंच गए यहां पर देखो हमारी आशा वहने भी हैं आपर और आज हो रही है राशन बटाई यह देखो यह बच्चे हैं सारे क्या बट रहा है आज पहले अपना नाम बता दीजिए ग्राम पहल यह आशा वहने हैं हमारी बहुत मेंनत करती है और यह भावी जी यह तो हमारी भावी जी है अपना दरा इंट्रक्शन दे दीजिए नाम दिलावती देवी है मैं ग्राम सबा माटेरा से आशा बारे करती हूं आज हम यह बच्चों को राशन बित्रित कर रहे हैं जैसे नमक है आठा है भाटा है यह वादा साल से छोटे बच्चों को मिल रहा है जो भी ग्राम सबा में हमारी ग्राम सबा में है अर यह है अपना पर पर थोड़ा बहुत सिकाते हैं आपर देखो पूरा प्रोटेक्शन भी बी ओरा है मताब मास के साथ है सब लोग वेट अगरा सब कुछ करते हैं तो दोस्तों यहां पर मतलब हाथी बच्चों की पढ़ाई से लेकर राशन से लेकर वेट अगरा सब कुछ तोला जाता है तो दोस्तों वैसे ही हमारे पड़ोसी गाउं के हैं तो हमारे मरिष्टे में भाविया लगती हैं और यह आशावेना बहुत मेहनत करती हैं मतलब इस कुरोना काल में जो भी टीका गरन का प्रोसेसिंग इंतिजाम गाउं जाके लोगों को बोलना यह सब इनके दोरा हुआ है यह सच में बहुत मेहनत करती हैं अपना घर समालती हैं बच्चे समालते हैं और आंगनबारे का पूरा काम समालती हैं मतलब एक तरह से बहुत खुशी मिलती है आज की जो नारी है ना वो सीमित नहीं है तो बहुत अच्छा लगता है अभीनार आजिसने हैं। छारीस-पचास की प्राइब verde टो दोस्तों, धुस्तर मैं दिखाता हूं, एक और सशच्त नारी ये दिखो मते लगायों की हैं भावी तूफहना हैं तो ये देखो, ये खुदहल लगा हूँ और बहुत महिनत करें मतलब मतेला गाओं में जो नारी है वो बहुत ससक्त नारी है तो दोस्तों अभी मैं आ रहा हूँ बैजरों से और अगेन फिर आप लोग कोगे कि रोज रोज ही रोड के बारे में बोल रहे हैं बड़ देखो दोस्तों कैसे समान ढोके लाना पड़ रहा है और बहुत ज्याद परिसान है यहां मतलब एक बार गाओं में पहुंच जाते हैं तो इसके बाद बोलता है कि भाई बैज रोजाना ना होए चड़ाई की विज़े से तो दोस्तों यहां से हो गया मटेला गाओं सुरू यह है अनील चाचा की छनी अभी आज भी भैंसंतर बंदी विया ना उकाल ना उंदार यहां तो उकाल बहुत है उंदार तो नीचे था आते टाइम होगा तो दोस्तों यह पहुच गये है ग्राम मटेला मल्ला आपका हार दिका भी दंदन करता है मटेला के गेट पर यह दिखिए यह मटेला गाओं के दर्सन करिए बहुत ही अच्छा गाओं है यह आगे जस्वंत का घर आ गया सीधा और यहां पर एक दादी थी वो दादी अभी मुझे लग रहा है दिल्ली में है बहुत अच्छी थी हमें बहुत याद आती है उनकी और यह देखिए मटेला गाओं के घर बहुत प्यारे घर है और यहां देखिए दीचे मसीन है यह देखो यह है दर्सन भाई का घर यह दर्सन भाई के घर में पहुंच गया है अभी घर पे कोई नहीं है शायद अब आगे यह जसली दादी का घर है कभी दादी की भी बहुत याद आती है और यह दिलिप भाई का घर है और यह देखिए नीचे अर्विन भाई का घर और यह मटेले गाओं के खुबसूरती देखिए पेड़ पौध है यहां पे हमारे गाओं के मतलब एरे साथ पे जो यह पुराने जमाने में बनी है बट यहां पर इसे रिनोवेशन करके एक अच्छा सा लुक दिया है और वही बहुत ही प्यारा लगता है मतलब मतेला गाओं के खुबसूरती पर चार चान लगाता है यह वाला घर है वह बहुत प्यारा घर है और यहां पर हमें उन्हें की भी बहुत याद आती है देखिए तिवारे की खुबसूरती देखिए भाई सब बहुत गजब यह मनोज भाई की रिक्वेस्ट पर मैं मतेला गाओं का वीडियो बना और यह वाला जो आम का पेड़ है ना यह मनोज चाचा कह रहे थे कि उनकी दादी लेके आई थी यह पर कभी बहुत दरने आन चाहा अभी भी आन दोला और यह तो तुफान बेज करो घार है यह देखा कि मस्त मकान शीनम में टलगों यह देखा दुबारा में तुफान भाई का घर दिखा रहा हूं और आगे आगे देखिए यह ताजबीर भाई का घर है और यह लकडी लेते जाते हुए यह देखिए कुछ मकान टूट भी रखते हैं यह ताजबीर भाई का घर है और इधर हम आते हैं मनोच चाता जी के घर पर तो चाता जी अपना मकान देखे और बताएं कि आपको कैसा लग रहे हैं दूर से देखते हुए क्योंकि आपके रिक्वेस्ट प अब लैंटर वाले हो गया है क्योंकि आजकल वही फैसलेटी तो हर एक को चाहिए यह देखिए मत नमें पहुंचने अवाला मतेला की चन्नियों में यह देखिये i amasdar तो दोस्तों मैं पहुच चुका है मतेला की छेनियों में अकल मेरा बासी गाहन से मेरे एक बतीजे का मैसे जाया था कि अपने नाम नहीं लिया है कि नराबांसी में भी रोड की जा रहत है तो प्लीज मेरे सबसे रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को बहुत शेयर करें ताकि इडा सिम्कोली मतेला नराबांसी सब जगे रोड आजाए प्लीज यह तो दोस्तों यह मैं ले रहा हूं उपर से मतेला गाओं की सुन्दर से दिरिश्य का एदे को खुम लगे हैं एक घा गाओं है चारा तरफ से देखो पहाडिया और पहाडियों के बीच में मतेला गाओं बहुत ही मस लग रहा है तो दोस्तों फैनली हम पहुचने वाले हैं मतेला की देवी में बस यह रह गी है लास की छन्नी और इसके बाद आ जाएगा देवी मा का मंदिर वो मैं आपको दर तो दोस्तों एक बार फिर कीजिए मतेला की देवी मा के दर्शन यह जै हो देवी मा यह मेरे सके साती आ रहे हैं अर्पित पोखरियाल रीना और शिमकोली की भावी जी यह देखो हमारे कट्टे आटा अगरा के जो हम लेके आ रहे हैं रासन पानी तो दोस्तों अब हम सबसे लास में जो आपको दिखाई दे रहा है वहां से हम मटेला है मटेला से गंकुले और गंकुले से बिंडी रॉली अब जा रहा है सीधे घर तो दोस्तों फाइनली हम पहुझे हैं मटेला तहर में और आज की चड़ाई होगी है बहुत थकान भी लग गी है जबरदस्त तो घर जाके अराम करिए और आप देखते रही है इस ब्लॉग को तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में कुछ करें कि आपको क्या देखना है क्योंकि मेरे से इतना हो पा रहा है मैं कर रहा हूं तो प्लीज ब्लॉग को लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बाबाए दोस्तों कर दोस्तों में करें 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 दोस्तों म झाल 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 झाल